हेलो दोस्तो मेरा नाम है मधू और आप देख रहे हैं मिस्टीरियस दीके दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंटरस्टिंग बात बताने जा रही हूँ यानि कि वर्ल्ड टॉलस्ट फाइंड बर्ड के बारे में इगल के बारे में कुछ बाते बताने जा रही हूँ जो कि काफी नॉलिजबल है तो इस वीडियो को देखने से पहले चैनल सब्सक्राइब करके बिलके न ओडिकेशन को प्रेस कर दे ताकि आपको ऐसा ही नॉलिजबल वीडियो के अपडेट टाइम जो टाइम मिले ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमारे परेवरंड में ऐसे बहुत पक्षी है जो कि अभी बहुत ही कम हो गया है उनके प्रजातियां विलुप्त होती जा रही है उसी तरह से इगल यानि कि गिद की भी प्रजाति विलुप्त हो गई है तो चलिए जानते हैं कि आखर यह कितना उचा उड़ सकता है यानि कि गिद जो है सबसे उची उड़ान भरने वाला पक्षी में से एक है दुनिया में सबसे उची उड़ान भरने वाला पक्षी दोस्तों मानने वाली बात है कि कितना उचा यह उड़ता है यानि इसकी उचाई अगर सबसे जादा है तो ये इसकी कुछ खाशत के कारण है क्योंकि प्राकृतिक देन है इसकी कि ये पक्षियों में से सबसे जादा उचाई तक उड़ सकता है और इसकी खोज रूपल्स वेंचर ने 1973 में आईवरी कोस्ट में 37,000 प्रिट के उचाई पर दोस्तों और यह तब हुआ जब इसने एक हवाई जहाज को प्रभावित किया था ये उचाई एवरेस्ट के उचाई से भी अधिक है यानि कि एवरेस्ट के उचाई एगर फिट में देखी जाए दोस्तों तो 29,029 फिट ही है लेकिन 37,000 फिट तक इगल उड़ सकता है तो ह नॉर्मल अगर बर्ड जो होता है वो इस स्थिती में मर जाता है यानि कि अगर वो 37,000 फिट तक चला जाया तो ऑक्सिजन की कमी के कारण वो मर जाता है लेकिन गिद ही ऐसा एक मात्र पक्षी है जो कि इतनी उचाई पर भी सर्वाइब कर लेता है तो कैसी लगी आपको ये अगले वीडियो में तब तक के लिए धनिवाद दोस्ति